कूदे जो पीएससी मा होगे बाबा। दिन रात पढ़ना है मचाबो धमाल। काबर ले थसरे टेंशन, अरे काबर ले थसरे टेंशन, जब अफसर बन के तय करबे धमाल।
ये कैसे होगा सर?
आप सभी का इस कक्षा में स्वागत है। पिछली कक्षा में हम एमसीक्यू ही देख रहे थे जो आपके टॉपिक से ही रिलेटेड था और इसका हमारा फर्स्ट पार्ट कंप्लीट हो चुका था। आज हम क्वेश्चन से रिलेटेड सेकंड पार्ट देखेंगे क्योंकि हमारे कुछ क्वेश्चन अभी भी बाकी हैं। ये आपके टॉपिक से ही रिलेटेड रिलेटेड हैं जो आप ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। चलिए पहला क्वेश्चन है आपके सामने, मधुमक्खी पालन के विषय में सही कथन चुनिए। Choose the correct statement about bee keeping. क्या होता है ये? तो सबसे पहले आपसे क्या पूछ रहे हैं, मधुमक्खी पालन। आर्टिफिशियल रूप से भी मधुमक्खी का क्या किया जा रहा है, पालन किया जा रहा है, तो उसी के बारे में हमें बताना है। सी टेट में आप एग्जाम का एग्जाम देखेंगे तो सी टेट का जो एग्जाम होता है वो उसमें प्रीवियस ईयर उठाएंगे तो कहीं ना कहीं किसी ना किसी रूप में ये क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। सबसे पहला जो स्टेटमेंट है आपका, मधुमक्खी पालन शुरू करने का सबसे अच्छा समय जनवरी से मार्च है। जो स्टूडेंट नहीं पढ़े होंगे उन्हें निश्चित रूप से यहाँ पर डाउट होगा। याद रखिएगा जनवरी से मार्च नहीं होता है बल्कि दिसंबर से, सॉरी आपका अक्टूबर से दिसंबर होता है, क्योंकि इसी समय जो मधुमक्खी होती है वो क्या देती है, अंडा देती है। तो ये स्टेटमेंट गलत हो गया क्योंकि यहाँ पर क्या आएगा आपका, अक्टूबर से दिसंबर आएगा। ये आंसर तो आपका गलत हो गया। दूसरा स्टेटमेंट है, लीची के फूल मधुमक्खी को लुभाते हैं। निश्चित रूप से अधि जो और भी पौधे होते हैं, जो फूल होते हैं वो उन्हें लुभाते हैं, लेकिन लीची के फूल कुछ ज्यादा ही उन्हें लुभाते हैं। तो ये बिल्कुल सही बात है, आपके एनसीईआरटी बुक में भी दिया हुआ है। मधुमक्खी पालने और उनके द्वारा उत्पादित शहद का भंडारण करने के लिए बक्सों का उपयोग किया जाता है। आप यहाँ इमेज देखेंगे तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर क्या किया जा रहा है, बक्सों का प्रयोग किया जा रहा है। तो ये आंसर क्या है आपका, ये वाला जो स्टेटमेंट है वो बिल्कुल सही है।
अगला जो है आपका स्टेटमेंट, मधुमक्खियों के लिए मीठा घोल बनाने के लिए चीनी खरीदी जाती है। निश्चित रूप से घोल बनाने के लिए चीनी का प्रयोग किया जाता है और चीनी के लिए क्या किया जाता है, इसे खरीदा जाता है। तो ये भी स्टेटमेंट क्या है आपका बिल्कुल सही है। चलिए अगला देखेंगे हम, ये क्या है, इमेज है जहां पर हम क्या किया जाता है, बक्से में इसको कलेक्ट किया जाता है। ये हमारी क्या है, मधुमक्खी है। आप सभी इससे बहुत अच्छे से परिचित होंगे, ऐसा कोई बच्चा नहीं होगा जो इसके साथ, इसके छत्ते के साथ छेड़खानी ना किया हो, तो आप सभी इससे अवगत हैं। चलिए यहाँ पर कुछ पॉइंट्स भी दिया गया है, निष्कर्ष है आपका। तो मधुमक्खी पालन का सबसे अच्छा समय अक्टूबर से क्या होता है, दिसंबर माह होता है। क्यों होता है? तो इसी समय मधुमक्खी क्या करती है, अपने अंडे देती है। ये बात आपको बिल्कुल ध्यान रखना है। अक्सर यही स्टेटमेंट में गड़बड़ करता है कि अक्टूबर से दिसंबर में होता है या कहाँ होता है, तो आपको मंथ याद रखना है कि मधुमक्खी पालन का जो सबसे अच्छा समय होता है वो अक्टूबर से दिसंबर होता है। मधुमक्खियां मुख्य रूप से लीची के फूल की तरफ क्या होती हैं, आकर्षित होती हैं। उन्हें अक्सर जो लीची का फूल होता है वो लुभाता है। मधुमक्खी का वैज्ञानिक नाम आपको याद रखना है, क्योंकि हमेशा ये क्वेश्चन आता रहा है मधुमक्खी से संबंधित, क्योंकि अब क्वेश्चन का लेवल बढ़ चुका है तो एग्जामिनर आपसे ये सब ना पूछकर डायरेक्ट क्या पूछ सकते हैं, आपसे साइंटिफिक नेम पूछ सकते हैं। तो याद रखिएगा इनका साइंटिफिक नेम क्या है, एपिस इंडिका है। साथ ही एपिस इंडिका के अलावा अगर आपसे पूछे कि मधुमक्खी पालन को हम क्या कहते हैं, तो जो भी बच्चे एग्रीकल्चर पढ़े हैं वो बहुत अच्छे से इन सब चीज़ों को पढ़ते हैं। तो मधुमक्खी पालन को बेसिक रूप से एपीकल्चर के रूप से जाना जाता है या एपीकल्चर के नाम से जाना जाता है। तो इसका साइंटिस्ट नाम आपको याद रखना है, इनका आपका वैज्ञानिक नाम याद रखना है। क्या नाम है इसका, एपिस इंडिका। और इनके पालन को हम किस नाम से जानते हैं, तो इनके पालन को हम एपीकल्चर के नाम से जानते हैं। तो यहाँ पर जो फैक्ट हो गया, हमें मुख्य रूप से आ, कुछ फैक्ट्स देखने को मिले। कौन कौन से, तो सबसे पहला मधुमक्खी के संबंध में कि मधुमक्खी पालन का जो सबसे अच्छा समय होता है वो क्या होता है आपका, अक्टूबर से दिसंबर होता है। क्यों होता है? क्योंकि इसी समय ये क्या करते हैं, अंडे देते हैं। ठीक है, निश्चित रूप से हमें ज्यादा मधुमक्खियां मिलेंगी, संख्या उनकी अधिक होगी। दूसरी चीज की लीची की फूल इन्हें बहुत अधिक लुभाते हैं। अब एग्जामिनर क्या कर देगा, फूल का नाम ही चेंज कर देगा, तो आपको फूल का नाम याद रखना है। और दूसरा क्या है, दूसरा भी जो फैक्ट है, यहाँ पर रानी जो मधुमक्खी होती है वो मुख्य होती है। साथ ही ये भी आपको याद रखना है कि मधुमक्खी का वैज्ञानिक नाम क्या है, तो एपिस इंडिका है इसका साइंटिफिक नेम। साथ ही अगर आपसे पूछे कि मधुमक्खी पालन को हम क्या कहते हैं, तो मधुमक्खी पालन को हम एपीकल्चर कहते हैं। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एग्जामिनर क्वेश्चन में मॉडिफाई कर सकता है। तो ये हो गया हमारा पहला क्वेश्चन। आप खुद से भी आंसर लगाते जाएंगे, ये देखते चलेंगे।
मधुमक्खियों को रखने और उनके द्वारा उत्पादित शहद को संग्रहित करने के लिए बक्से की आवश्यकता होती है। मधुमक्खी के लिए चीनी से बने घोल का प्रयोग किया जाता है, है ना। चलिए अब हमारा जो दूसरा क्वेश्चन है वो क्या है, पक्षी से संबंधित है। क्या क्वेश्चन किया है हमसे, दूसरा क्वेश्चन हमसे किया है कि पक्षी अपने गर्दन को बहुत अधिक हिलाते हैं, इसका कारण है कि बर्ड्स, इसका कारण है कि ये इंग्लिश में लिखा है birds shake their necks a lot this is because. क्यों ऐसा गर्दन उनका अधिक वो होता है, तो क्यों होता है, उनके कान पंखों से ढके होते हैं। क्या इनका गर्दन से कोई कनेक्शन है कान का? नहीं, तो ये नहीं होगा। दूसरा है वो उड़ सकते हैं, क्या उड़ने से उनकी गर्दन का कोई कनेक्शन है? नहीं है। उनकी आंखों की पुतली घूम नहीं सकती, उनकी आंख छोटी होती है, या तो ये होगा या तो ये होगा। हमने पढ़ा था कि जो पक्षियां होती हैं उनकी जो गर्दन होती है वो बहुत अधिक हिलाते हैं। क्यों हिलाते हैं? क्योंकि उनका जो आंख होता है, आंख की जो पुतली होती है वो इधर उधर हिल नहीं सकती है, इसीलिए वो किसी चीज को देखने के लिए आप देखते होंगे गर्दन को बहुत अधिक हिलाती है। लेकिन हर जगह आपको अपवाद देखने को मिलेगा। इसमें एक अपवाद क्या है, उल्लू। उल्लू की आंखें मनुष्य की तरह सामने होती है। वैसे उल्लू जो होता है वो अपना गर्दन कहाँ तक हिलाता है, वो अपना 360 डिग्री तक अपना गर्दन हिलाता है। ये अक्सर सवाल पूछा जाता है। झटके से अपना गर्दन कौन हिलाता है, तो झटके से कौन सा पक्षी हिलाता है, ये आपको कमेंट करना है, ठीक है। तो ये हो गया आपका उल्लू। इसके अलावा झटके से गर्दन हिलाने वाली आपकी जो पक्षी है उसका नाम आपको बताना है। तो इसका आंसर क्या होगा, उनकी आंखों की पुतली घूम नहीं सकती है, इसीलिए वो अपना गर्दन बहुत अधिक हिलाते हैं। याद रखिएगा, हमारे आंख की पुतली घूम जाती है पर उनकी आंख की पुतली नहीं घूमती है, स्थिर रहती है। पक्षियों की आंखों की पुतली घूम नहीं सकती है, ये निष्कर्ष है आपका। पक्षियों की आंखों की पुतली घूम नहीं सकती है, इसी कारण वे अपनी गर्दन अधिक घुमाती है। अधिकतर पक्षियों की आंखें उनके सर के दोनों तरफ होती हैं। याद रखिएगा, बस उल्लू है जिसका आंख क्या होता है, सामने दिखता है। मैक्सिमम जो आपके बर्ड्स हैं उनकी आंखें उनके सिर के दोनों तरफ होती हैं। तीसरा क्वेश्चन है, पंखुड़ियों के अंदर फूल के बीज में कुछ पतली पाउडर जैसी रचनाएं दिखाई देती हैं जिन्हें कहते हैं। अब थोड़ा सा क्वेश्चन को थोड़ा सा घुमाएगा, आपसे डायरेक्ट सवाल ना करके आपसे आपको क्या करेगा, वो हिंट देने की कोशिश करेगा। अब आपको पहचानना है कि इसमें से कौन सा आंसर सही होगा। तो यहाँ पर दे दिया है फूल से रिलेटेड क्वेश्चन किया है, मतलब हमारे फ्लावर का ही कोई एक पार्ट है जिसकी यहाँ पर बात की जा रही है। जिन्होंने फ्लावर बहुत अच्छे से पढ़ा है वो तुरंत आंसर कमेंट करके बता सकते हैं, क्योंकि आप लोग बहुत अच्छे से पढ़े हो। क्या पूछा है? पंखुड़ियों के अंदर फूल के बीच में कुछ पतली, यहाँ तक भी आप लोगों को क्लियर नहीं हुआ है, नो, कोई दिक्कत नहीं है, आगे बढ़ेंगे। यहाँ पर से हमको हिंट मिला है कि कुछ पतली पाउडर जैसी रचना दिखाई देती है, इन्हें हम क्या कहते हैं। मैं आपको इमेज दिखाती हूँ, अब आप आंसर बताइएगा। यही, इसी की बात हो रही, इसे क्या कहते हैं हम, ये क्या कहलाता है? क्या ये वतिकाग्र कहलाता है, क्या ये परागकण कहलाता है, क्या पराग कोश कहलाता है, क्या मूलांकुर कहलाता है? इसका आंसर आप स्वयं देंगे क्योंकि मैं ऑलरेडी इन्हें पढ़ा चुकी हूँ। चलिए इसे ही चलिए मैं बता देती हूँ। अब अगर आप आंसर कमेंट कर रहे हैं ठीक है, लेकिन कुछ लोग हैं जिन्हें आंसर नहीं पता होगा, तो इसका आंसर क्या होगा? परागकण। इसे हम क्या कहते हैं? परागकण कहते हैं। तो ये चीज आपको ध्यान देना है। इसी परागकण, इसी परागकण के कारण क्या होती है, प्रजनन की जो प्रक्रिया होती है वो आगे बढ़ती है। खेजड़ी वृक्ष के विषय में सही कथनों को चुनिए। ये हम लोग जब क्वेश्चन का पिछला वाला सीरीज देख रहे थे उसमें भी ये क्वेश्चन देखने को हमें मिला था। इसका आंसर आप स्वयं बताएंगे। लिखा है खिजड़ी वृक्ष। सबसे पहले खिजड़ी वृक्ष के बारे में हमने पढ़ा था कि खिजड़ी वृक्ष को क्या कहा जाता है, राजस्थान का कल्प वृक्ष कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये साल भर हरा भरा रहता है, बच्चे इसकी पेड़ की छांव में अक्सर खेला करते हैं, किसान इसके तनों को उठाकर क्या करते हैं, अपने खेतों में लगाते हैं ताकि उर्वरा शक्ति बनी रहे। कुल मिला के ये बहुत ज़्यादा उपयोगी होता है। सोचिए इतने सूखे जगह में भी ये पौधा कम पानी में अच्छा खासा जीता है और साल भर हरा भरा रहता है। तो यहाँ पर क्या बोला है, सही कथनों को चुनना है। यह वृक्ष मुख्यतः रेगिस्तानी क्षेत्रों में पाया जाता है। जी हाँ, इसे अधिक पानी की आवश्यकता नहीं होती है, बिल्कुल नहीं होती है। अब इन दोनों में आपको आंसर खुद बताना है। मैंने दो का आंसर आपको बता दिया कि हाँ ये दो स्टेटमेंट सही है। इन दोनों में से या तो एक गलत होगा या तो सही होगा। यह छायादार वृक्ष है जिसकी छाया में बच्चे खेलते हैं। जस्ट मैंने कहा आंसर मिल गया आपको। यह अपने तने में जल एकत्र करता है और लोग पतले पाइप से इस जल को पीते हैं। ये आंसर आपको बताना है, क्या ये सही है या गलत है। चूज द करेक्ट स्टेटमेंट. अच्छा ये वही है। ये क्या है आपका खिजरी वृक्ष है जो कहाँ पाया जा रहा है, आपके रेगिस्तानी एरिया में पाया जाता है, जिसमें मुख्यतः भारत का कौन सा जगह है आपका, राजस्थान है। अगला क्वेश्चन है, इस पौधों में पत्तियां हैं। एक किसी पौधे की बात हो रही है, हम मान लेते हैं ये कोई कोई पौधा ले लेते हैं, ठीक है, इसमें हम पत्ती लगा लेते हैं थोड़ा सा, ठीक।
अब ये हमारा क्या हो गया, एक पौधा हो गया, जिसमें क्या हो रहा है, इस पौधे में पत्तियां हैं, हाँ पत्तियां हैं, जिन्हें सब्जी की तरह प्रयोग में लाया जाता है। कोई पौधा है, इसे हम किसके रूप में प्रयोग करेंगे, सब्जी के रूप में प्रयोग करेंगे। इसके बीजों से तेल प्राप्त किया जाता है। अब तुरंत दिमाग में आना चाहिए कि कौन सा ऐसा पौधा है जिसके बीज से तेल प्राप्त किया जाता है। ज्यादा उधर नहीं जाना है, इन्हीं ऑप्शन में से हमें दिमाग लगाना है। पालक, क्या पालक का तेल होता है? कभी आपने पालक तेल सुना है? नहीं, तो ये नहीं होगा। आपने नारियल तेल सुना है, लेकिन यहाँ पर क्या बोला है, इस पौधों में पत्तियां हैं जिन्हें सब्जी की तरह प्रयोग में लाया जाता है। नारियल की पत्ती का प्रयोग सब्जी में लाया जाता है क्या? नहीं लाया जाता है। बंद गोभी, बंद गोभी का कोई तेल बनता है क्या? नहीं बनता। बचा क्या यहाँ पर? सरसों। अब इमेज के थ्रू आप देखेंगे कि यहाँ पर देखिए ये क्या है, सरसों का पौधा है, जिसमें क्या किया जाता है, जिसकी पत्तियों से अक्सर सब्जी बनाया जाता है। आप लोग सुनते होंगे सरसों का स-, सरसों भाजी, स-, सरसों साग भी कहते हैं, सरसों भाजी भी कहते हैं। और ये क्या है आपका सरसों का दाना है, ये बीज है, इसी से ही हम क्या बनाते हैं, तेल बनाते हैं, जो अब पूरे घर में हिंदुस्तान में इसका प्रयोग किया जाता है। कुछ जगह है जहाँ पर पर्टिकुलर किसी अलग ऑयल का यूज किया जाता है, लेकिन आप देखेंगे तो इसका उपयोग देखने को मिलता है, खास रूप से छत्तीसगढ़ जो एरिया है वहां देखने को मिलेगा। इसे हम क्या कहते हैं, सरसों का तेल कहते हैं या राई का तेल कहते हैं। अक्सर गांव में जब मालिश किया जाता है तो इस तेल का उपयोग किया जाता है। माना जाता है कि सरसों का जो तेल होता है वो हाथ पैर के दर्द को खींच लेता है, तो इतना पावरफुल होता है। सातवां क्वेश्चन है, नीचे दिए गए सभी जानवरों में निम्नलिखित में से कौन सी विशेषताएं पाई जाती हैं? नीचे दिए गए सभी जानवरों में, मतलब इनमें से एक विशेषता होगी जो क्या होगी, सभी जानवरों में पाई जाएगी, तो ये हमें चेक करना है। चलिए, ये अंडे देते हैं तो चेक करते हैं, छिपकली अंडा देती है क्या? हाँ, छिपकली अंडा देती है, गौरैया भी अंडा देती है, कछुआ भी अंडा देती है, सांप भी अंडा देती है, तो ये तो बिल्कुल है, सभी जीवों में पाया जाता है ये वाला। ये जहरीली होती है, आपकी गौरैया जहरीली नहीं होती है, तो पहले कट कर दिए, ज्यादा आगे पढ़ना भी नहीं क्योंकि आपका समय का ध्यान रखना है। ये भूमि एवं जल दोनों में रहती है, क्या गौरैया भूमि में तो रहती है पर पानी के अंदर रहती है क्या? नहीं रहती है। इनके शरीर में सल्क होते हैं क्या? सब में सल्क पाया जाता है क्या? नहीं। तो यहाँ पर जो अंडे देती है, अंडे क्या है, सभी जीव देते हैं। यहाँ पर जितने चारों का नाम लिखा हुआ है आपका, छिपकली, गौरैया, कछुआ, सांप, ये सभी क्या करते हैं, अंडे देते हैं। अब इनका हम इमेज देख लेते हैं इन सभी जीवों का। ये आप देखिए यहाँ पर सांप भी क्या करता है, अंडा देता है, तो यहीं से सांप का बच्चा बाहर आता है। ये तो पहला हो गया। ये किसका अंडा है? ये आपके छिपकली का अंडा है।
ये भी क्या करती है, अंडे देती है। देखिए हाथ से कंपेयर किया जा रहा है, कितना छोटा सा ये यहाँ हाथ से कंपेयर किया जा रहा है कि इतना छोटा सा क्या है आपका, ये छोटा सा अंडा है। इसी से क्या निकलती है, छिपकली का बच्चा निकलता है। तो हाँ, छिपकली भी अंडा देती है। ये क्या है आपका, कछुआ है। ये कछुआ अंडे से बाहर निकल रही है। और ज्यादा देखना है तो ये देखिए आपको कछुआ दिख रहा होगा, ये सभी क्या है, अंडे से बाहर निकले हैं। ये ये सभी क्या है, कछुआ है ये। और ये देख लीजिए अंडे से अभी ये बाहर निकल रहा है, ये भी अंडे से बाहर निकल रहा है। कुछ लोग अभी अंडे के अंदर है। तो कछुआ भी क्या करती है, अंडा देती है। गौरैया भी जो है वो भी क्या करती है, अंडा देती है। तो ये चारों चीजें, ये अंडा देने वाली जो विशेषताएं थी वो सभी में क्या थी, कॉमन थी। हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा बीज नहीं है? हमें बीज नहीं है बताना है। गेहूं बीज है, सौंफ भी बीज है। लोग अक्सर काली मिर्च और साबूदाना में क्या होते हैं, कंफ्यूज होते हैं। तो क्या होगा बताइए इसका आंसर। ये अक्सर ये भी CTET में पूछा गया क्वेश्चन है। अगर आप बिगनर्स हैं तब तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आप ऑलरेडी CTET का एग्जाम दे चुके हैं तो आपको ये क्वेश्चन अच्छे से पता होगा। अक्सर ये देखने को मिलता है कि निम्नलिखित में से कौन बीज नहीं है। तो इसका आंसर भी आप लोगों को बताना है। यहाँ पर आंसर दे दिया है, काली मिर्च एक बीज नहीं है, इसका पौधा काली मिर्च का दाना नामक एक फल देता है जिसका उपयोग मसाले के रूप में किया जाता है। काली मिर्च का दाना बेल पाइपर नाइग्रम से सूखे जामुन के अलावा और कुछ नहीं है। गेहूं एक अनाज है। सांगों को साइकट के बीजों से प्राप्त किया जाता है। सौंफ के बीज से पता चलता है यह एक बीज भी है। ऑल ओवर अगर हम निष्कर्ष पर आए तो काली मिर्च क्या है, आपका बीज नहीं है। और यहाँ पर आपसे क्या पूछ रहा है कि बीज नहीं है। गेहूं भी आपका बीज है, साबूदाना भी आपका बीज है, लेकिन काली मिर्च आपका बीज नहीं है। कहीं कहीं पर डाउट भी रहता है काली मिर्च और साबूदाना में, तो आपको याद रखना है काली मिर्च बीज नहीं है। क्यों? क्योंकि इसमें लिखा है कि इसका पौधा काली मिर्च का दाना नामक एक फल देता है, ये फल है आपका। ठीक, आगे बढ़ेंगे। आठवां क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सी बीज नहीं है? हमें बीज नहीं है बताना है। गेहूं क्या है, एक बीज है। किसका बीज है? तो अक्सर देखा जाता है कि गेहूं जो है वो घास का बीज है। ठीक है, याद रखिएगा गेहूं किसका बीज है, गेहूं घास का बीज है। काली मिर्च जो है वो लता का बीज है। और आपका जो सौंफ है वो फूल वाले, फूल वाले जो पौधे होते हैं ना, उनका बीज है। तो हमें क्या पता चला, ऑल ओवर गेहूं भी आपका बीज है, आपका काली मिर्च भी बीज है, आपका सौंफ भी बीज है, लेकिन साबूदाना जो है वो बीज नहीं है। इसे आप अक्सर आप देखते होंगे उपवास के टाइम खाया जाता है, तो एक प्रकार का बीज नहीं है। तो हमसे क्या पूछा है, बीज नहीं है, तो साबूदाना आपका बीज नहीं है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, आंसर हो जाएगा तीन। गेहूं आपका बीज है, काली मिर्च भी बीज है, सौंफ भी बीज है। कई लोग काली मिर्च में भी टिक लगा देते हैं, काली मिर्च नहीं होगा, काली मिर्च लता का बीज है। और सौंफ क्या है आपका, फूल वाले पौधे का बीज है, और गेहूं आपके घास का बीज है। घास मतलब वो नहीं जो, जिसे हम क्या खरपतवार बोलते हैं, नहीं। चलिए ये हो गया। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा कीट मधुमक्खियों की भांति कॉलोनी में, बस्ती में एक साथ नहीं रहता है? ततैया, बर जिसे हम लोग बरैया भी कहते हैं अपनी भाषा में, दीमक ये भी समूह में रहते हैं, चींटी भी समूह में रहते हैं, लेकिन क्या कभी आप मकड़ी को समूह में देखे हो? कभी आप एक साथ दस पंद्रह मकड़ी को एक साथ देखे हो क्या? नहीं। तो यहाँ पर क्या पूछा है कि कॉलोनी में एक साथ नहीं रहता है, तो मकड़ी जो है वो कॉलोनी में एक साथ नहीं रहता है। ये क्या है आपका, मकड़ी है। ये अक्सर आपको अकेले देखते हुए मिलेगा, अपने आप में ही अकेले क्या करता रहता है, संघर्ष करता रहता है। अगला क्वेश्चन है, ग्रामीण क्षेत्रों में गाय के गोबर से झोपड़ी की दीवारों और फर्श को लीपा जाता है, उन्हें मतलब आप लोग अक्सर देखते होंगे कि ग्रामीण क्षेत्रों में गोबर से लीपा जाता है, उसका कारण क्या है? तो उन्हीं में से एक कारण हमारा सही होगा, वही हमारा आंसर होगा। फर्श को प्राकृतिक रूप से रंग देने के लिए, तो रंग तो आप किसी भी कलर से दे सकते हो, जरूरी है क्या कि आप किससे दें? जरूरी नहीं है कि आप इसे गोबर से ही रंग दें। कीड़ों को दूर रखने के लिए, ये बिल्कुल सही आंसर है, गोबर से लिपाई इसलिए किया जाता है ताकि हम कीड़ों को दूर रख सकें। अगला स्टेटमेंट देखेंगे, घर की सुंदरता को बढ़ाने के लिए, हाँ ये सही है घर की सुंदरता बढ़ाने के लिए, लेकिन क्या गोबर से लीपने से ही घर की सुंदरता बढ़ेगी? और भी कोई तरीके हैं? तो ये नहीं होगा। खुरदुरा बनाकर घर्षण बढ़ाने के लिए, ये भी कोई सेंस नहीं है इस बात में, ये भी सेंसलेस है। तो हमारा जो आंसर होगा वो क्या होगा, आपका आंसर होगा सेकंड, कीड़ों को दूर रखने के लिए अक्सर ग्रामीण क्षेत्रों में गाय के गोबर से झोपड़ी की दीवारों और फर्श को लीपा जाता है। ये आप इमेज देख सकते हैं, यहाँ पर लिपाई किया जा रहा है। क्यों लिपाई किया जा रहा है? घर की सुंदरता को बढ़ाने के लिए नहीं किया जा रहा है। घर की सुंदरता को बढ़ाने के लिए कई तरीके हैं, टाइल्स, पुट्टी, ये सब अभी मार्बल्स वगैरह भी यूज हो रहे हैं अभी के टाइम पे। ग्रामीण क्षेत्रों में ये क्या करता है, जो गोबर होता है कीड़े नहीं लगते इससे, तो इसीलिए अक्सर इसका उपयोग किया जाता है।
अगला क्वेश्चन है, कोई पक्षी पेड़ की ऊंची डाल पर अपना घोंसला बनाता है, ये पक्षी हो सकता है। क्या ये पक्षी शक्करखोरा हो सकता है? नहीं। आप लोग अक्सर देखते होंगे इसे सन बर्ड भी कहते हैं, सूर्य पक्षी भी कहते हैं। ये लटकता हुआ घोंसला बनाता है। कौवा, बिल्कुल इसका आंसर क्या होगा? कौवा जो है वो पेड़ की ऊंची डाल पर अपना घोंसला बनाता है। कलचिड़ी और फाख्ता, ये दोनों पक्षी क्या करते हैं इसे आप कमेंट करके बताइएगा, क्योंकि पक्षी को भी मैंने बहुत डिटेल में बताया है। ये क्या है आपका? कौवा है। ये अक्सर पेड़ की ऊंची डाल पर अपना घोंसला बनाती है। निम्नलिखित का अध्ययन कीजिए। कौवा पेड़ की ऊंची डाल पर अपना घोंसला बनाता है। इस घोंसले को बनाने में कई प्रकार की वस्तुओं, यहाँ तक कि लकड़ी की शाखाएं, लोहे के तार भी होते हैं। एक चालाक पक्षी भी है जो अपना घोंसला नहीं बनाता है। अब यहीं से आपका क्या बन रहा है, सवाल बन रहा है यहीं से। यहाँ आप ध्यान देंगे तो यहीं से अब आपको क्या बनाना है, आ, आपका जो क्वेश्चन है वहां पर हम आंसर तक पहुंचेंगे। जो अपना घोंसला नहीं बनाता है और कौवे के घोंसले में अंडे देता है, बेचारा कौवा अपने अंडों के साथ इन अंडों को भी सेता है। ये पक्षी कौन है? ये हम पक्षी का जब टॉपिक पढ़ रहे थे तो हमने इसको देखा था। तो क्या ये पक्षी कलचिड़ी होगी, क्या कोयल होगी, क्या बसंत गौरी होगी, क्या शक्करखोरा होगा? तो इसका आंसर भी आपको कमेंट करके बताना है। आपको बता दूं कि ये जो पक्षी है वो क्या है, आपकी कोयल है। कौवा कोयल लगभग दिखते सेम है, पर कुछ जो मुख्य अंतर देखने को मिलता है वो देखिएगा कि जो कोयल होती है उसकी आंख बहुत ज्यादा क्या होती है, लाल होती है। ये आप देख सकते हैं, ये इनकी आंख जो होती है क्या होती है, बहुत ज्यादा लाल होती है, एकदम ऐसा लगता है कि जैसे नहीं ब्लड आ गया हो टाइप से लगता है, आप लोग देख सकते हो। तो मुझे भी कई दिनों बाद पता चला कि कोयल में क्या होता है फर्क, कि उसकी आंखें बहुत ज्यादा लाल होती है, रेड होती है। एस्किमो अपने घर इग्लू का निर्माण बर्फ से करते हैं, इसका क्या कारण है? जब हम आश्रय का टॉपिक पढ़ रहे थे तब हमें हमने इसको देखा था। बर्फ ठंडी हवा और पानी को अंदर आने नहीं देती है। बर्फ की दीवारों के बीच मौजूद हवा अंदर की गर्मी को बाहर जाने से रोकती है। बर्फ मुफ्त में मिलता है, अन्य सामग्री की कीमत अधिक होती है, कोई बात नहीं हुआ। ध्रुवीय क्षेत्रों में केवल बर्फ ही उपलब्ध है। ये जहां बस केवल आए ना वो निगेटिव पड़ जाता है, तो या तो आंसर आपका ए होगा या तो बी होगा। ये आंसर भी आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। चलिए, ये आंसर आपको दिया हुआ है, लेकिन तब भी आपको आंसर खुद बताना है। ग्रामीण क्षेत्र के मकानों के ढांचे वहां की जलवायु की स्थिति से संबंधित होते हैं। एक गांव के मकानों के लक्षण निम्नलिखित दिए गए हैं। अक्सर आश्रय से इसी तरह के सवाल बनते रहते हैं। मकान मजबूत बांस के खंभों पर बने होते हैं।
ये कहाँ की बात हो रही है, यहाँ पर हमें हिंट मिल रहा है। अंदर से भी मकान लकड़ी के बने होते हैं। धीरे धीरे हम आंसर तक पहुंच रहे हैं। मकान जमीन से लगभग तीन से तीन दशमलव पांच मीटर या साढ़े तीन मीटर भी ऊंचाई पर बने होते हैं। मकानों की छतें ढालू होती हैं। यदि इस गांव को भारी वर्षा होती है तो ये गांव किस राज्य में होना चाहिए? तो बहुत अच्छे से आप लोग जानते होंगे ये कहाँ की बात हो रही है, असम की बात हो रही है। इतना सा पॉइंट मिल जाए ना तो ये काफी होता है कि आंसर तक पहुंचने के लिए। क्लियर हुआ? चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये क्या है आपका? ये असम का घर है। आप देख सकते हैं छत क्या है, ये ढालू बनाया गया है छत को। साथ ही ये जो मकान बने हैं वे जमीन से कितना है, तीन से साढ़े तीन मीटर ऊंचाई पर बने हुए हैं। और ये पूरे घर क्या बने हैं, लकड़ी से बने हुए हैं। आप देख सकते हैं लकड़ी का प्रयोग किया जा रहा है, ये पूरा लकड़ी से बना हुआ है। तो जब भी यहाँ पर क्या आता है, बाढ़ या बहुत ज्यादा बारिश होती है तो इससे क्या रहता है, ये सुरक्षित रहता है। प्रत्येक स्थान के नाम के साथ उस क्षेत्र पर बनाए जाने वाले सामान्य घरों के सही विवरण को मिलान कीजिए। हम लोग जब आश्रय पढ़ रहे थे तो ये, ये सभी हम देख चुके थे। इसका आंसर आपको स्वयं देना है, मैं बस पढ़ लेती हूँ। मनाली बांस के खंभों पर बने ऊंचे उठे हुए घर, राजस्थान पत्थर या लकड़ी से बने हुए ढालू वाले छत के घर, असम हाउस बोट, लद्दाख। आपको इसको मैच करना है और मैच करके इसका सही आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में बताना है। अगर आप आश्रय वाला टॉपिक नहीं पढ़े हैं तो एक बार पढ़ लीजिएगा, अगर आप पढ़ लेंगे तो ये आपको पूरे अच्छे से क्लियर हो जाएगा। ये ऑप्शन है, आपको मैच करके आंसर लगाना है। किसी पर्वतीय क्षेत्र में प्रेक्षण करने पर यह पाया गया कि लोगों ने अपने घर पत्थर, मिट्टी, लकड़ी और चूने से बनाए हैं। ये घर दो मंजिल हैं, नीचे की मंजिल पर जानवर को रखते हैं। अगर कुछ याद ना आए तो ये हिंट मिल गया कि नीचे की मंजिल पर जानवरों को रखते हैं तथा आवश्यकता का सामान भी एकत्रित करके रखते हैं। ये स्वयं पहली मंजिल पर रहते हैं। सभी घरों की छतें समतल हैं तथा इन्हें पेड़ों के मोटे तनों से बनाया जाता है। यह पर्वतीय क्षेत्र नीचे दिए गए किस प्रदेश का भाग है, यह भी हम बहुत अच्छे से पढ़े थे। इसका आंसर आपको बताना है कि ये जम्मू कश्मीर का घर है कि मेघालय का घर है कि अरुणाचल प्रदेश का घर है कि हिमाचल प्रदेश का घर है। जो ऑलरेडी पढ़ चुके हैं वो आंसर बताइएगा, जो नहीं पढ़े हैं वो पिछली कक्षा देख लेंगे, साथ ही आंसर पीडीएफ के रूप में आपको मिल जाएगा। घरों के नीचे दिए गए विवरणों पर विच-, विचार कीजिए। बार बार देखिए आपका आश्रय से सवाल ऐसे ही बनेगा, ये सभी एग्जाम में पूछे गए सवाल हैं। राजस्थान में गांव के लोग मिट्टी के घरों जिनकी छतें कटीली झाड़ियों की होती है ये रहते हैं। मनाली में घर बांसों के खंभों पर बनाए जाते हैं। लेह में पत्थर के दो मंजिले घर बनाए जाते हैं। इस क्वेश्चन में आपको हिंट मिल गया होगा, पिछले वाले, अ, क्वेश्चन जो था उसका आंसर मिल गया होगा आपको। लेह में पत्थर के दो मंजिले घर बनाए जाते हैं, नीचे की मंजिल पर आवश्यकता का सामान और जानवरों को रखते हैं।
कौन होगा इसमें से? ये सवाल क्या है आपका कि नीचे घरों के नीचे दिए गए विवरणों पर विचार कीजिए। यहाँ पर घर आपका थोड़ा मिसिंग है, नहीं नहीं ठीक है, इनमें से जो कथन जगह के हिसाब से सही है वो आप लोगों को आंसर टिक करना है। देखिए ए या बी सही है या आपका ए और सी सही है, बी या सी सही है, या केवल सी सही है, इनको आपको पढ़ के आंसर लगाना है। किस प्रकार के पक्षी की चोंच मीट को काटने और खाने के काम आती है? अब देखिए चोंच, आ, हम लोगों ने देखा था कि जब एग्जाम हुआ था CTET का तो वहां अचानक से चोंच से रिलेटेड क्वेश्चन कर दिया। इससे पहले तो नहीं आया था लेकिन अचानक चोंच से रिलेटेड क्वेश्चन कर दिया। अब की बार हो सकता है कि आपके क्या हो सकता है, पंजे से क्वेश्चन कर दे डायरेक्ट, है ना। तो पंजा भी आप लोगों को पढ़ना है, पंजे से सवाल कर सकता है क्योंकि उन्होंने क्या कर दिया, चोंच से ऑलरेडी सवाल कर दिया है, तो पंजा भी हमें पढ़ना होगा। किस प्रकार के पक्षी की चोंच मीट को काटने और खाने के काम आती है? आंसर टिक करने से पहले इसे हम समझ लेते हैं एक एक करके। देखिए सबसे पहले ये क्या है आपका, गिद्ध है, चील, बाज। तो याद रखिएगा कि आपके जो गिद्ध, चील और बाज हैं ये मांसाहारी पक्षी होते हैं और इनकी चोंच छोटी और हुक के जैसी मुड़ी होती है। याद रखिएगा छोटी और क्या होती है, हुक की तरह मुड़ी होती है और ये मांस को फाड़ने और चीरने के काम आती है। अभी हमसे क्या सवाल किया गया कि आ, किस प्रकार के पक्षी की चोंच मीट को काटने और आ, खाने के काम आती है। तो क्या पूछा है, तिकोने आकार की चोंच, सीधी और पतली चोंच, हुक जैसी चोंच। तो आंसर हो गया ना हुक जैसी चोंच, क्योंकि अभी जस्ट हमने देखा कि गिद्ध आपकी जो मांस फाड़ने और चीरने के काम आती है, किनकी चोंच, गिद्ध और चील, क्योंकि इनकी चोंच छोटी और हुक की तरह मुड़ी हुई होती है। और यहाँ पर आपका विकल्प दिया हुआ है हुक जैसी चोंच, जो क्या करती है, मीट को काटने और खाने के काम आती है। चलिए आगे बढ़ेंगे, अगली चोंच की हम बात करें तो अगला जो चोंच है वो तोते की चोंच है, जो फल को कुतरने के काम आती है और इसकी चोंच क्या होती है, घुमावदार होती है। आप देख सकते हैं इनकी चोंच कैसी होती है, घुमावदार होती है, गोल ऐसे घुमा रहता है इनका चोंच, ठीक है। कबूतर, गौरैया पक्षी की चोंच छोटी, चौड़ी और मजबूत होती है। क्यों? क्योंकि ये दानों को चबाते हैं, तोड़ते हैं। ये देखिए छोटा सा चोंच है इनका, छोटा सा एकदम, छोटी, चौड़ी और मजबूत होती है, तभी तो ये दाने को अक्सर तोड़ते रहते हैं। इस प्रकार की चोंच अनाज को, दानों को तोड़ने में सहायक होती है। ध्यान दीजिएगा, एग्जाम में पूछ सकता है क्योंकि ये क्वेश्चन ऑलरेडी आ चुका है। सारस, बगुला आदि की चोंच लंबी, पतली, लगभग सुई जैसी होती है। इस प्रकार की चोंच मछली पकड़ने में क्या होती है, सहायक होती है।
कुछ पक्षियों की चोंच में निस्पंदन या छानने की प्रक्रिया, जिसे हम क्या कहते हैं, फिल्ट्रेशन कहते हैं। ये लोग क्या करते हैं, कीचड़ से भी अगर कोई चीज निकालेंगे ना तो उसको छान के खाते हैं। तो ये इनमें क्या होती है, क्वालिटी होती है। उदाहरण के लिए हंस, बतख आदि कीचड़ को भी छान कर उसमें से ये भोजन को क्या कर लेती हैं, अलग कर लेती हैं। तो छानने वाली, फिल्ट्रेशन वाली चोंच किसमें होती है, तो ये हंस और बतख में होती है। तो ये चीज आप लोगों को ध्यान रखना है। उन्नीसवां क्वेश्चन है, पक्षियों की एक स्पीसीज प्रजाति ऐसी है जिसका नर पक्षी सुंदर सुंदर घोंसले बुनता है, मादा पक्षी उन सभी घोंसलों को देखती है, उसमें से वह उसे चुनती है, जो उसे सबसे अच्छा लगता है उसी में वो अंडे देती है। पक्षियों की इस स्पीसीज का नाम क्या है? क्या वो पक्षी कोयल है? नहीं, ये क्या करती है, कौवे के घोंसले में अपना अंडा देती है। वीवर पक्षी, शक्करखोरा, बसंत गौरी, बसंत गौरी भी नहीं होगा, शक्करखोरा भी नहीं होगा। आंसर क्या होगा आपका? वीवर पक्षी। वीवर पक्षी ऐसी है जो क्या करती है, नर पक्षी उनका घोंसला बनाता है और वो उन घोंसलों को सिलेक्ट करती है, जो पसंद आता है उसी में वो क्या करती है, अपना अंडा देती है। अपनी गर्दन को झटके से आगे पीछे कर सकने वाला पक्षी है, तो हमने देखा है कि उल्लू जो है वो 360 डिग्री में अपना क्या करता है, गर्दन घुमाता है। मैना जो है वो क्या करती है, झटके से अपनी गर्दन को घुमाती है। तो ये आंसर क्या होगा इसका, मैना होगा। हमने देखा तोता का जो चोंच होता है वो क्या होता है, घुमावदार होता है, जो फल को तोड़ने के या खाने के काम आता है, कुतरता रहता है वो फल को, अभी हमने चोंच में देखा। तो ये क्या है आपकी मैना पक्षी है, जो किस, ये हमारे कोयल जैसी लग रही है। अच्छा, पक्षियों का इस समय ना हम लोगों को बहुत ज्यादा क्यों इतना कंफ्यूजन हो रहा है, क्योंकि हम लोग अब पक्षियों को ना किताबों में पढ़ रहे हैं, हम लोग आंख से नहीं देख पा रहे हैं। आप लोग देखते होंगे एक कॉमन पक्षी जो अक्सर हम लोग को देखने को मिलती थी, वो पक्षी भी अब क्या हो जा रही है, विलुप्त के कगार पर हो गई है, जिसके लिए जागरूकता भी फैलाया जा रहा है। साथ ही इस पर भी सवाल बना है, आप आगे देखेंगे। तीन पक्षियों का वह समूह जिसका प्रत्येक सदस्य वस्तु को हमारी तुलना में चार गुना अधिक दूरी से स्पष्ट रूप से देख सकता है, जो वस्तु हमें दो मीटर की दूरी से दिखाई देती है उसे ही ये पक्षी आठ मीटर की दूरी से देख लेते हैं, ये कौन सा है? तो हमने पढ़ा था बाज, चील और गिद्ध। देखिए यहाँ पर बाज का नाम दिया है लेकिन कौवा कबूतर जोड़ दिया है, यहाँ पर कबूतर तोता कर दिया है, चील दे दिया, चील सही है, यहाँ पर भी सही है पर ये गलत है। तो आंसर क्या होगा, ये विकल्प सेकंड होगा। बाज, चील, गिद्ध जो है वो हमसे चार गुना अधिक स्पष्ट चीजों को देखते हैं, और जहां पर हमने पढ़ा था जो बाघ होता है वो हमसे छह गुना अधिक स्पष्ट चीजों को देख लेता है।
उस पक्षी का नाम बताएं जिसकी आंखें मानव की तरह सामने की तरफ होती है। तो ये कौन है आपका? उल्लू है। इसकी आंखें क्या होती? मानव की तरह सामने होती। तो आंसर क्या होगा आपका? उल्लू, क्योंकि इमेज के थ्रू आपको आंसर मिल ही गया होगा। एक छोटे से पेड़ या झाड़ी की शाखा में लटकने वाला घोंसला बना, अ, बनाने वाला पक्षी है। तो ये कौन सा पक्षी है आपका? शक्कर खोरा है। इसे हम क्या कहते हैं? सन बर्ड भी कहते हैं। तो आंसर क्या होगा आपका? सूर्य पक्षी। ये अक्सर लटकता हुआ घोंसला बनाता है, याद रखिएगा। आपका एनसीईआरटी से सवाल ऐसे ही बनते हैं। और CTET में आप उठाकर सवाल देखेंगे तो ईवीएस में अगर आपका एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन है तो इर्द गिर्द घुमा फिरा कर ऐसे ही देगा। वह पक्षी जो दिल्ली में, मैं इसी पक्ष-, पक्षी की बात कर रही थी, इसे हम क्या कहते हैं? गौरैया कहते हैं। ये अक्सर ऐसा ब-, बहुत कम लोग ही होंगे जो इस पक्षी को नहीं देखे होंगे। ये अक्सर हमारे घर में दिखा करता था, लेकिन अब ये नहीं दिखता। वह पक्षी जो दिल्ली में सामान्य रूप से दिखाई देता था, परंतु अब इस चिड़िया के बारे में जागरूकता बढ़ाने हेतु एक विशेष दिन मनाया जाता है, क्योंकि शहरीकरण के कारण यह दुर्लभ हो गई है। वह चिड़िया है, कौन सी चिड़िया है? तो गौरैया। ये कौन है आपकी? गौरैया पक्षी है। दिल्ली की पूर्व, अ, मुख्यमंत्री, अब निष्कर्ष पे जाएंगे। दिल्ली की पूर्व मुख्यमंत्री कौन थी आपकी? शीला दीक्षित ने दिल्ली में गौरैयों की घटती संख्या पर चिंता जताई। बड़े पैमाने पर शहरीकरण के कारण इन पक्षियों ने अपना प्राकृतिक पर्यावास खो चुका, अ, खो दिया है और खोखले घोंसले बनाने में वो विफल रहे हैं, जिससे वे विलुप्त हो चुके हैं। मोबाइल रेडिएशन और टेलीकॉम टावर गौरैयों के दुश्मन हैं और हम सभी अपने आप में इतना ज़्यादा, अ, इन्वॉल्व हो चुके हैं, हमारी दुनिया अपने आप में ही सीमित हो गई है। अपनी ज़रूरतें, हमारे सपने, हम और जीव जंतुओं पर ध्यान ही नहीं दे रहे हैं। तो ऐसा वक्त आ रहा है कि ये सभी लोग विलुप्त होते जा रहे हैं। ऐसा लगता है कि आने वाले टाइम में बस हम ही लोग रह जाएंगे आपस में ही। चलिए, तो हमारा जो क्वेश्चन का सीरीज था वो यहाँ पर समाप्त हुआ। कल हम मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।